नमस्कार दर्शकों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे एक ऐसे विषय पर जो हमारे किसानों और पूरे खाद्य प्रणाली पर बहुत बड़ा प्रभाव डाल रहा है, कीटनाशकों की खपत। पिछले सात दशकों में कीटनाशकों की खपत लगभग 45 गुना बढ़ गई है। इसका मुख्य कारण क्या है और इसके क्या प्रभाव हैं? आइए इसका विश्लेषण करते हैं। कीटनाशक, जैसा कि नाम सुझाता है, वह रसायन होते हैं जो कीटों को नष्ट करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। ये खेती में उत्पादन को बढ़ाने और फसलों की हानि को कम करने में मदद करते हैं। लेकिन इनके अधिकतम उपयोग ने एक नई समस्या उत्पन्न की है। विश्व में कीटनाशकों की खपत में वृद्धि के मुख्य कारणों में से एक है अधिक खाद्य उत्पादन की मांग। जनसंख्या वृद्धि, उच्च जीवन स्तर और उन्नति की ओर बढ़ते हुए वैश्विक अर्थव्यवस्था ने इस मांग को बढ़ाया है। कीटनाशकों के अधिक उपयोग से मिट्टी की उर्वरा क्षमता, जलवायु परिवर्तन और मानव स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव होते हैं। जैसे जैसे ये रसायन मिट्टी में समाहित होते हैं, वे निचले जल स्तर को प्रदूषित करते हैं, जो हमारे पेयजल के स्रोतों को प्रभावित करता है। हाल ही में हुए कुछ अध्ययनों में पाया गया है कि कीटनाशकों के अधिकतम उपयोग से मधुमक्खियों की संख्या में कमी आई है, जो बाद में पूरे पारिस्थितिकी तंत्र पर असर करता है। अब सवाल उठता है कि हम क्या कर सकते हैं। एक समाधान हो सकता है जैविक खेती को बढ़ावा देना। इसमें नैसर्गिक तरीके से कीटों को नियंत्रित किया जाता है, जिससे कीटनाशकों की खपत को कम किया जा सकता है। आज की वीडियो में हमने देखा कि कीटनाशकों की खपत में कैसे वृद्धि हुई है और इसके प्रभावों को समझने की कोशिश की है। हम सबको मिलकर इसे रोकने के लिए कदम उठाने की आवश्यकता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो कृपया इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।